हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे रामचरितमानस के उत्तरकाण्ड के ऊपर। उम्मीद है कि जो भी विद्यार्थी यूजीसी नेट हिंदी की तैयारी कर रहे होंगे और 2023 जून में उनका एग्जाम होगा, वे अपनी तैयारी के आखिरी दौर में होंगे और उनका इस चैनल से बहुत सहयोग मिला होगा। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आखिरी समय में मुझे लगा कि जब तक हम राम के शरण में नहीं जाएंगे, उनसे संबंधित चीज़ों को नहीं समझेंगे, तब तक आत्मविश्वास नहीं बढ़ेगा। उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने सोचा कि उत्तरकाण्ड पर बातचीत कर लिया जाए, इसके विषय वस्तु से परिचित हो लिया जाए और इसके अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है राम राज्य का वर्णन। तो राम राज्य का वर्णन हम व्यवहारिक जीवन में कई बार लोगों के मुंह से सुनते हैं कि राम राज्य आ गया है। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि आखिरकार राम राज्य था क्या, क्योंकि एक तरीके से ये तुलसीदास द्वारा यूटोपिया के तौर पर था, एक कल्पना थी राम राज्य की। तो उस कल्पना से हम सभी परिचित होने का प्रयास करेंगे। तो आप सभी से उम्मीद है कि आखिर तक इस वीडियो को देखिएगा, अपने लिए देखिएगा और फिर आपका सब काम मंगलमय होगा और आपको सफलता निश्चित मिलेगी। उत्तरकाण्ड अगर क्रम के दृष्टिकोण से देखें तो रामचरितमानस का सातवां कांड है और आखिरी कांड है। इसको ज्ञान कांड के नाम से भी जाना जाता है। इसमें बहुत सारी बातें महत्वपूर्ण तरीके से कही गई हैं। जब आप उत्तरकांड की शुरुआत करेंगे तो उसमें भरत विरह का सबसे पहले जिक्र किया गया है, फिर भरत हनुमान का मिलन हुआ है, फिर अयोध्या में आनंद उपस्थित हुआ है। क्योंकि कारण यह है कि भगवान श्री राम वनवास से वापस आने वाले हैं और एक दिन शेष बचा हुआ है, उसी को सोचकर भरत परेशान है कि अभी राम आए नहीं, कहीं वो मुझसे नाराज तो नहीं है या फिर मुझे भूल तो नहीं गए हैं। ये उनके मन में सारी चीज़ें चल रही हैं। तब तक हनुमान आते हैं और उनको बताते हैं कि जल्दी ही आने वाले हैं। इसके बाद जैसे ही राम आते हैं अयोध्या में, पूरा वहाँ के जितने भी निवासी हैं एकदम उनमें खुशी की लहर दौड़ जाती है और सब प्रसन्न है। इसके बाद श्री राम जी का स्वागत होता है। भरत मिलाप, जो भरत चिंतित थे कि कहीं राम मुझसे नाराज तो नहीं है, लेकिन भरत से मिलाप होता है। और एक चीज़ ध्यान में रखना है कि भरत जो है हनुमान से पूछते हैं कि आप तो राम के पास हमेशा से मौजूद रहे हैं जब तक वन में वो रहे, तो क्या मुझे कभी याद करते थे? तो हनुमान ने बड़ा ज़बरदस्त और अच्छा उत्तर दिया था कि श्री राम का मानना है कि इस दुनिया में अगर कोई भाई हो तो भरत की तरह हो, आपको हमेशा याद करते रहते हैं। तो यहाँ पर भरत मिलाप है। और इसके बाद भरत को बहुत सारी बातें रामचंद्र जी बताते हैं।
और कुल मिलकर सब लोग आपस में मिलते हैं तो खुशी का माहौल है। इसके बाद जो चीज़ चौदह वर्ष पहले होनी चाहिए थी, अब वो चौदह वर्ष बाद हो रही है। तो इसीलिए अपने जीवन में आप सभी को भी कभी हार नहीं मानना चाहिए, सबका समय आता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राम राज्याभिषेक की तैयारी शुरू हो गई, क्योंकि राम चौदह वर्ष के वनवास को पूरा कर चुके हैं और आते हैं, उनका राम राज्याभिषेक होता है। फिर वेद स्तुति होती है, शिव स्तुति होती है, मतलब मंगलाचरण के माध्यम से सारी चीज़ें पूरी की जाती हैं। राम के साथ जितने भी वानर आए हुए हैं और निषाद आए हैं, इन लोगों की विदाई होती है। इसके बाद तुलसीदास विस्तार से राम राज्य का वर्णन करते हैं, जो कि आज के वीडियो लेक्चर का केंद्रीय विषय है, तो इसको हम देखेंगे। इसके बाद उत्तरकांड में पुत्रोत्पत्ति, अयोध्या की रमणीयता, सनकादिक आगमन और संवाद प्रस्तुत किए गए हैं। अयोध्या जी की रमणीयता के बारे में रामचंद्र जी का मानना है कि वैकुंठ से भी उत्तम है अयोध्या। मातृभूमि के प्रति जो प्रेम है राम का, वो देखने लायक है। और लोगों का ये मानना है कि मोक्ष की प्राप्ति करना है तो वैकुंठ को हमें पार करना पड़ेगा या फिर वहां जाना होगा। लेकिन राम का मानना है कि अयोध्या जैसी नगरी जो मेरी मातृभूमि है, दुनिया में कोई नहीं। तो इस चीज़ को भी आप लोगों को ध्यान में रखना है कि मातृभूमि का बहुत ही बड़ा रोल है आपके जीवन में। इसके बाद हनुमान जी के द्वारा भरत जी का प्रश्न है, फिर श्री राम का उपदेश है, श्री राम जी का प्रजा को उपदेश। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राम जी जैसे ही राजा बनते हैं, फिर प्रजा को उपदेश देते हैं, जिसको कि राम गीता भी कहा गया है। पूर्ववासियों की कृतज्ञता, पूर्ववासी उपदेश सुनकर बहुत ही कृतज्ञ होते हैं, अपने को धन्य मानते हैं। इसके बाद राम वशिष्ठ संवाद होता है। श्री राम जी का भाइयों सहित अमराई में जाने का वर्णन किया गया है। यहाँ पर अमराई शब्द को हमने बोल्ड किया हुआ है ताकि आपके दिमाग में आ जाए कि ये भाइयों के साथ आम के बगीचे में जाते हैं। ठीक है, जैसे गर्मी के दिनों में आप सभी भी आम के बगीचे में जा ही रहे होंगे, तो राम अपने भाइयों के साथ अमराई में जाते हैं। फिर नारद जी का आगमन होता है, स्तुति करके ब्रह्मलोक को वो लौट जाते हैं। इसके बाद शिव पार्वती संवाद, गरुड़ मोह, गरुड़ जी का काक भुसुंडी से राम कथा और राम महिमा सुनना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पूछा जा सकता है कि शिव पार्वती संवाद या गरुड़ मोह, गरुड़ जी का काक भुसुंडी से जो संवाद है और राम कथा को उन्होंने सुना है, राम की महिमा से परिचित हुए हैं किस कांड में, तो उम्मीद है कि तुरंत आप बता देंगे उत्तरकांड में। इसके बाद काक भुसुंडी अपने पूर्व जन्म की कथा सुनाते हैं, कली महिमा को बताते हैं।
फिर इसके बाद गुरु जी का अपमान एवं शिव जी के शाप की बात इसमें प्रस्तुत की गई है। रुद्राष्टक प्रस्तुत किया गया है। गुरु जी का शिव जी से अपराध क्षमापन, शापानुग्रह और काकभुसुंडी की आगे की कथा प्रस्तुत की गई है। काकभुसुंडी जी का लोमश जी के पास जाना और शाप तथा अनुग्रह पाना। तो यहाँ पर कुछ पात्रों का नाम दिया गया है जिसमें कि गरुड़ है, काकभुसुंडी है, लोमश जी हैं, ठीक है, और बाकी शिव, पार्वती, राम जो भी हैं उनको तो ध्यान में रखना ही। इसके बाद उत्तरकांड का जो सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है यहाँ पर कि इसमें ज्ञान भक्ति निरूपण की बात की गई है। ज्ञान दीपक और भक्ति की महान महिमा का उल्लेख किया गया है और तुलसीदास ने इस कांड के माध्यम से ये बताने का प्रयास किया है कि ज्ञान की अपेक्षा भक्ति ज्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर बड़ा ध्यान देने वाली बात है कि भले कोई बहुत ज्ञानी हो, लेकिन अगर उसके अंतर्गत या फिर हृदय में भक्ति भावना नहीं है तो उसका ज्ञान किसी काम का नहीं है। इसके पहले, बहुत पहले कबीरदास ने कह दिया था कि पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। तो भक्ति में श्रद्धा और प्रेम दोनों का योग होता है, जैसा कि आपने श्रद्धा भक्ति निबंध पढ़ा भी होगा। तो इस कांड में तुलसीदास ने बताया कि ज्ञान की अपेक्षा भक्ति मनुष्य के जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए आपको भी ध्यान में रखना है कि ज्ञान तो प्राप्त किया ही जाए, लेकिन धीरे-धीरे भक्ति भी हृदय में होनी चाहिए। इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण चीज आता है कि गरुड़ जी, जो कि गरुड़ जी और काकभुसुंडी के बीच में संवाद होता है और गरुड़ जी के मन में सात प्रश्न उठते हैं और उसके उत्तर काकभुसुंडी के द्वारा दिए गए। अब आप लोगों के मन में भी ये सवाल या प्रश्न उठ रहा उठ रहा होगा कि ये सात प्रश्न कौन थे। अब मैं उनके लिए बता दे रहा हूँ नीचे कौन-कौन से वो प्रश्न थे। बहुत खोजा और पूरा पढ़ा हूँ आप सभी के लिए और मुझे भी बहुत सारी जानकारी इसमें मिली। पहला प्रश्न था कि सबसे दुर्लभ कौन सा शरीर है। दूसरा प्रश्न, सबसे बड़ा दुख कौन है। तीसरा, सबसे बड़ा सुख कौन है। चौथा, संत और असंत का मर्म भेद क्या है। सबसे महान पुण्य कौन सा है। भय, महान भयंकर पाप कौन है। मानस रोगों को कैसे समझा जाए। ये सात प्रश्न गरुड़ के हैं जिसके के उत्तर काकभुसुंडी द्वारा दिए गए हैं। वहाँ यहाँ पर मैं विस्तार से उसको नहीं बताऊंगा, इसके लिए एक और वीडियो की जरूरत पड़ी पड़ सकती है। तो हमने केवल प्रश्नों को उल्लिखित किया है ताकि बदलते हुए पैटर्न में ये प्रश्न आए तो आप वहाँ पर ध्यान में रख लें कि हमने फला लेक्चर में सुना था कि ये सातों प्रश्न कौन-कौन थे। तो गरुड़ के सातों प्रश्नों के बाद भजन महिमा का वर्णन इसमें किया गया है। फिर रामायण महात्म्य, तुलसी विनय और फलश्रुति का वर्णन किया गया है। तो उत्तरकांड की ये संक्षिप्त विषय वस्तु थी। उम्मीद है कि अगर आप पहले नहीं पढ़े होंगे या पढ़े भी होंगे तो आपका रिवीजन हुआ होगा और ये विषय वस्तु आपके मन में बैठ गई होगी कि हाँ क्या है उत्तरकांड में।
अब बात यहाँ पर उठती है कि उत्तरकांड में या फिर जो रामचरितमानस है उसमें तीन वक्ता और तीन श्रोता की बात की गई है। तो तीन वक्ता कौन है? शंकर जी, काकभूसुंडी जी, याज्ञवल्क्य जी। ठीक है, ये तीन क्या हैं? वक्ता हैं। तो ये तीनों जब वक्ता हैं तो ज्यादा संभावना बन रही है कि प्रश्न बन जा सकता है, क्योंकि तीन ऑप्शन तैयार हो गए और एक कोई इसमें से दे देगा और आपको बताना होगा। उसी तरीके से तीन श्रोता का नाम है पार्वती जी, गरुण जी, भरद्वाज जी। ठीक है, तो ये तीनों श्रोता हैं और यहाँ पर तीनों वक्ताओं के बारे में हमने बात किया। तो आप इसको सुमेलित वाले के दृष्टिकोण से भी देख सकते हैं और नॉर्मल प्रश्न के तौर पर भी देख सकते हैं। रामकथा यानी रामचरितमानस जो कि सात सोपानों में और चाहे इसको सात कांड भी कह सकते हैं, इसमें बटा हुआ है। और हमने अलग-अलग वीडियोज में रामचरितमानस को लेकर बातचीत की है, चाहे वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में रामचरितमानस हो, चाहे आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में तुलसीदास हो, या फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ को हम आसानी से कैसे पढ़ें, सरलता से कैसे पढ़ें, इस वीडियो में हमने रामचरितमानस और उसके कांडों के बारे में बात की है। एक जगह वीडियो में मैंने बताने में थोड़ी सी गलती कर दी है, तो मुझे लगा कि आज मेरे पास मौका है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि धनुष से निकलने वाली बाण और मुंह से निकलने वाली वाणी दोनों को वापस नहीं लाया जा सकता और वर्तमान समय में डिजिटल प्लेटफॉर्म पर अपलोड की गई वीडियो में सुधार नहीं किया जा सकता। तो मैं, मुझे मौका मिला तो यहाँ पर देखिए सुधार के दृष्टिकोण से देखिए, कई बार कुछ विद्यार्थी नए आते हैं तो वो इसको कमजोरी मानकर कि सर आपने रामचरितमानस के सातों कांडों का नाम सही नहीं बताया, तो कमेंट्स तो अच्छा लगता है, लेकिन बार-बार मन में एक अफसोस होता है कि काश मैं ये गलती नहीं करता। तो सुधार करने का मौका है और इसी सुधार के दौरान आप रिवीजन कीजिए कि क्या-क्या है। बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। तो इसके लिए मैंने एक सूत्र बनाया हुआ था, ठीक है, सूत्र बनाया हुआ था कि बाक्स लू, ठीक है, यह सूत्र था और इसी में थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया था तो इसका क्रम क्या हो गया, चेंज हो गया था। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड आपके सिलेबस में लगा हुआ है। अब यहाँ देखने वाली बात यह है कि रामचरितमानस कितने वर्षों में पूरा हुआ था, इस पर मैंने बातचीत कर लिया है। आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि दो वर्ष सात माह छब्बीस दिन, इस तरीके से, ठीक है। मैंने बताया भी था कि सत्ताईस छब्बीस करके इसे याद कर लीजिए। रामचरितमानस एक जगह बैठकर तुलसीदास ने नहीं लिखा है, बल्कि अलग-अलग जगहों पर लिखा है। कुछ काशी में लिखे गए हैं, कुछ चित्रकूट में लिखे गए हैं, कुछ अयोध्या में लिखे गए हैं। तो ये सारे कांड आपको ध्यान में होने चाहिए कि कौन कहाँ पर लिखा गया है। तो ये मैंने संकेत कर दिया है, क्योंकि संकेत भी काफी महत्वपूर्ण होता है अच्छे विद्यार्थियों के लिए। चलते हैं आगे, बात करते हैं इन तथ्यों के बाद कि राम राज्य का वर्णन तुलसीदास ने कैसे किया।
तो मैं यहाँ पर चौपाइयों को पढ़ रहा हूँ और साथ में आप भी अपने मन में इन चौपाइयों को गुनगुनाइएगा, फिर इसके बाद इसके अर्थ पर हम बातचीत करेंगे। रामराज दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहुई व्यापा। सब नर करहि परस्पर प्रीति, चलहि स्वधर्म निरत श्रुति नीति। चारिउ चरण धर्म जग माही, पूरी रहा सपने हूँ अघ नाही। राम भगति रत नर अरु नारी, सकल परम गति के अधिकारी। अल्प मृत्यु नहीं कौनहि पीरा, सब सुंदर सब विरुज शरीरा। नहीं दरिद्र को दुखी नहीं दीना, नहीं को अबुध न लक्षण हीना। सब निर्दम धर्मरत पुनि, नर अरु नारी चतुर सब गुनी। सब गुणन्य पंडित सब ज्ञानी, सब कृतज्ञ नहीं कपट सयानी। राम राज नभ गेस सुनु सचार सराचर सचराचर जग माही, काल कर्म स्वभाव गुण कृत दुख कावहु नाही। तो ये पूरा जो पद था या फिर इसको चौपाई कह सकते हैं, तो इसमें ये अवधि में लिखी गई है पूरा, और इसका अर्थ बहुत आपको ऐसा नहीं है कि कठिन है, नहीं समझ में आ रहा। अवधि क्षेत्र के जितने भी विद्यार्थी होंगे वो तो तुरंत समझ गए होंगे, लेकिन इसके अलावा अलग-अलग क्षेत्रों के विद्यार्थियों को थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। तो इस चौपाई में तुलसीदास ने राम राज्य का वर्णन किया है और ये जो संवाद है, काक भुसुंडी जी गरुण जी को राम कथा सुनाते हुए राम राज्य का वर्णन किए हुए। तो यहाँ पर पात्रों को भी ध्यान में रखना है कि काक भुसुंडी ने गरुण जी को ये राम राज्य का वर्णन सुनाया हुआ है और बता रहे हैं कि जब राम अयोध्या के सिंहासन पर विराजमान हुए या बैठे तब लोग किस प्रकार का सदाचरण करते थे। राम राज्य में चारों ओर सुव्यवस्था थी, प्रजा सुखी थी, सभी लोग अपने अपने धर्म का पालन कर रहे थे। ध्यान में रखना है आपको, हम राम राज्य के बारे में बातचीत कर रहे हैं, भले ही कल्पना हो, यूटोपिया हो, लेकिन आपको देखना है कि अगर सही मायने में किसी देश में राम राज्य आ जाए तो फिर क्या-क्या हो सकता है। सुव्यवस्था, प्रजा सुखी हो सकती है, सब लोग अपने अपने धर्म का पालन करते रहेंगे, अपना काम करते रहेंगे। राम के राज्य में सभी प्रजाजन सुखी थे, दैहिक, दैविक और भौतिक ताप किसी को नहीं व्यापते थे, न शारीरिक रूप से, न दैवीय रूप से, न भौतिक रूप से किसी भी तरीके की परेशानी नहीं थे। और इसके बाद सब लोग परस्पर प्रेम करते हुए अपने अपने धर्म के अनुसार आचरण करते थे। वे सब वेद विहित नीतियों एवं मर्यादाओं का पालन करते थे।
तो समानांतर रूप में राम राज्य को देखिए और वर्तमान समय की स्थिति को भी देखिए कि कितना इसमें चीजें मिल रही हैं। इसके बाद जो राम राज्य में है कि धर्म अपने चारों चरणों सत्य, शौच, दया और दान से जगत में व्याप्त था। पाप तो स्वप्न में भी शेष नहीं बचे थे। तो ये है राम राज्य। इसमें आपको ध्यान में रखना है कि चारों चरणों, धर्म के चारों चरणों की बात की गई है तो कौन-कौन से चरण हैं? सत्य, शौच, दया और दान। राम राज्य में सभी नर नारी राम की भक्ति में लीन थे और अपने पुण्य कर्मों के कारण वे सब परम पद यानी मोक्ष के अधिकारी बन गए। तो ऐसे समय में हमें क्यों नहीं याद करना चाहिए? क्योंकि जब हम परीक्षाओं में जाते हैं तो उसके पहले हम ईश्वर की शरण में भी जाते हैं, कोई कितना भी ज्ञानी हो। इसीलिए बताया गया कि ज्ञान के पहले भक्ति का बहुत ज्यादा रोल है। राम राज्य में किसी की भी अकाल मृत्यु नहीं होती थी तथा कोई भी व्यक्ति किसी प्रकार की पीड़ा से ग्रस्त नहीं होता था। सब लोग सुंदर एवं निरोग शरीर के स्वामी थे, यानी स्वस्थ थे। राम के राज्य में न कोई दरिद्र था, न दुखी था और न लक्षणहीन था। सभी लोग दंभ रहित, धर्मपरायण एवं पुण्यरत थे। सभी नर नारी चतुर एवं गुणगा-, गुणवान थे। सभी दूसरों के गुणों का आदर करने वाले पंडित और ज्ञानी थे। कोई भी व्यक्ति कृतघ्न नहीं था। यहाँ पर शब्द आया कृतघ्न, किए गए उपकार को न मानने वाला, और इसी का भाई है कृतज्ञ, किए गए उपकार को मानने वाला। तो कोई भी व्यक्ति कृतघ्न नहीं था, सब कृतज्ञ तथा निष्कपट थे और कोई किसी के साथ धूर्तता का बर्ताव नहीं करता था। तो ये था राम राज्य। ठीक है, मैं बार-बार कह रहा हूं कि आप अपने दिमाग में राम राज्य को रखिए और समकालीन स्थिति को भी ध्यान में रखिए कि कितना एक दूसरे से मेलजोल हो रहा है। इसके बाद काकभुशुंडी जी एक कथा सुनाते हुए गरुण यानी पक्षी राज गरुण जिसे कहते हैं कि सुनिए, रा-, श्री राम के राज्य में जड़ चेतन जगत में कर्म, स्वभाव और गुणों से उत्पन्न हुए दुख किसी को भी नहीं व्यापते थे, यानी सब लोग सुखी थे, किसी को भी किसी प्रकार का दुख नहीं था। तो धीरे धीरे आपके मन में राम राज्य की जो परिकल्पना तुलसीदास ने की है वो बैठना शुरू कर दी होगी कि सभी तरफ सकारात्मकता ही थी, कोई भी क्षेत्र हो। आगे बताते हैं काकभुशुंडी जी, सब उदार सब पर उपकारी, विप्र चरण सेवक नर नारी, एक नारी व्रत रत सब झारी, ते मन वच क्रम पति हितकारी। दंड जतिन कर भेद जहन नर्तक नृत्य समाज, जीतहु मन ही सुनिए अस रामचंद्र के राज। तो राम राज्य में क्या था कि हे गरुण जी, राम के राज्य में सभी नर नारी उदार एवं परोपकारी हैं।
वे सब ब्राह्मणों के प्रति आदर भाव रखने वाले तथा उनके चरण सेवक हैं। यही कारण है कि सभी पुरुष एक नारी व्रत का पालन करते हुए केवल एक ही पत्नी रखते थे। तब नारियाँ भी मन, वचन और कर्म से पति का हित चिंतन करती। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि राम राज्य में स्त्री पुरुष उदार और परोपकारी हैं और एक दूसरे के प्रति आदर भाव और समर्पण की भावना भी रखने वाले थे। श्री राम के राज्य में ऐसी सुव्यवस्था थी कि अपराध होते ही नहीं थे, परिणामतः दंड व्यवस्था समाप्त हो गई थी। ये है राम राज्य कि वहाँ पर इतनी सुव्यवस्था थी कि अपराध, जैसे वर्तमान समय में अपराधी अपराध चारों तरफ होते हैं और अपराधियों पर नकेल कसने की कोशिश हर सरकार अपने समय के हिसाब से करती है, लेकिन राम राज्य की कल्पना आप देखिए कि वहाँ अपराध होते ही नहीं है, तो दंड का प्रावधान ही एकदम से खत्म कर दिया है। अगर दंड कहीं दिखता है भी तो कहाँ दिखाई दे रहा है? तुलसीदास ने वर्णन किया है। उन्होंने लिखा कि दंड कहीं दिखाई पड़ता था तो केवल सन्यासियों के हाथ में डंडे के रूप में दिखता था। सभी लोग अनुकूल व्यवहार करते थे, अतः उनमें भेद नीति की आवश्यकता ही न रह गई थी। हाँ, केवल नर्तक समाज में नृत्य के विभिन्न भेदों के रूप में ही भेद शब्द सुनाई पड़ता था। तो एक चीज आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि सारे, सारी चीजें तो ठीक थी, लेकिन यहाँ पर नर्तक समाज का उल्लेख किया गया कि जो नर्तक समाज था उसमें अगर भेद शब्द का प्रयोग है तो नृत्य के भेद किए गए हैं कि किस टाइप के नृत्य हैं, सिंगल, डबल या फिर ग्रुप डांस, ठीक है ना, उस टाइप से। तो कहने का मतलब यहाँ जो भेद शब्द है, राम राज्य में भेद नीति की कोई बात ही नहीं थी। भेद शब्द अगर कोई कहीं सुनाई पड़ता था तो नर्तक समाज में उसकी विशेषता या फिर उसके भेद को लेकर ही सुनाई पड़ता था। इसी प्रकार राम के राज्य में कोई शत्रु ही न था जिसे जीतने की आवश्यकता पड़ती हो। यही कारण है कि जीतो शब्द का प्रयोग केवल मन को जीतने के लिए किया जाता था। अगर जीतो शब्द कहीं आ रहा है तो मन को जीतने के लिए ही प्रयुक्त हो रहा है। राम राज्य में कोई किसी का शत्रु नहीं था। श्री रामचंद्र के राज्य में सर्वत्र सुख, शांति एवं सुव्यवस्था थी, अतः वहाँ साम, दाम, दंड, भेद आदि नीतियों की आवश्यकता ही न रह गई थी। तो धीरे धीरे आपके भी मन में राम राज्य की जो परिकल्पना तुलसीदास ने की है वो बैठना शुरू हो गया होगा और आप तुलनात्मक तरीके से जिस समाज में आप जी रहे हैं और जो राम राज्य की कल्पना है वो कितना ही स्वप्न से भरा हुआ। आप देख रहे हैं यहाँ पर आगे का जो पद है या फिर चौपाई है कि फूल ही फरही सदा तरुकानन, रही एक संग गज पंचानन, खग मृग सहज बयरु बिसराई, सबन परस्पर प्रीति बढ़ाई।
कूजहि खग मृग नाना वृंदा, अभय चरहि वन करहि आनंदा। शीतल सुरभि पवन बह मंदा, गुंजत अली लय चल मकरंदा। लता विटप मांगे मधु चवही, मन भावतु धेनु पय स्रवही। शशि संपन्न सदार धरनी, त्रेता भई कृत जुग कै करनी। प्रकटि गिरहनी विविध मणिखानी, जगदात्मा भूप जग जानी। सरिता सकल बहई बरबारी, शीतल अमल स्वाद सुखकारी। सागर निज मर्यादा रही, डारही रत्न तटन नर लहही। सरसिज संकुल सकल तड़ागा, अति प्रसन्न दस दिशा विभागा। विधु महिपुर महिखनी, रवि तप जेतन काज, मांगे वारिद देहि जल रामचंद्र के राज। तो राम राज्य में क्या स्थिति रही है, इन पूरी पंक्तियों में बताया गया। आगे इनके अर्थों को देखते हैं कि राम के राज्य में वनों में वृक्ष सदैव फूलते फलते थे तथा हाथी और शेर परस्पर बैर भाव को भुलाकर एक साथ रहते थे। यहाँ पर आप देख रहे हैं हाथी और शेर दोनों की प्रकृति अलग-अलग है, फिर भी जो आपस में बैर की भावना है उसको भुलाकर एक साथ रहते हैं। ये राम राज्य में ही ऐसा संभव दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वृक्ष सदैव फूलते फलते हैं और जो एक दूसरे के दुश्मन है, हाथी शेर को यहाँ पर उदाहरण के रूप में तुलसीदास ने रखा, वो भी एक साथ रह रहे हैं। पशु पक्षी अपने सहज वैर को विस्मृत कर यानी भूल कर एक साथ निवास करते थे, क्योंकि उन्होंने पारस्परिक प्रेम भाव बढ़ा लिया था। पक्षी मधुर स्वर में कलरव करते थे, पशु निर्भय होकर प्रसन्नतापूर्वक वनों में विचरण करते थे। चारों ओर शीतल सुखद सुगंधित वायु प्रवाहित होती थी और मकरंद पान के लिए भ्रमर पुष्पों पर गुंजार करते रहते थे। ये पंक्ति जब मैं देख रहा हूँ तो भौरे को देखे हुए मुझे बहुत दिन हो गए। अगर आप लोग कहीं देखे हो तो जरूर बताइए, क्योंकि वर्तमान समय में जलवायु परिवर्तन, पर्यावरण को लेकर तमाम चिंताएं हैं, लेकिन राम राज्य में आप देख रहे हैं कि चारों ओर शीतल शीतल सुखद सुगंधित वायु प्रवाहित हो रही। लताएं और वृक्ष मांगने पर इच्छित मधुरस टपका देते थे तथा गायें इच्छित मात्रा में दूध प्रदान करती थी। पृथ्वी सदैव खेती एवं धन्य धान्य से भरी रहती थी। इस प्रकार त्रेता युग में वह हो रहा था जो सतयुग में हुआ करता था या हुआ करता है। यह सब राम राज्य का प्रभाव था। राम को राजा जानकर पर्वतों ने अनेक प्रकार की मड़ियों की खाने प्रकट कर दी थी। नदियों में स्वच्छ जल प्रवाहित हो रहा था जो शीतल, निर्मल और सुस्वादु था।
समुद्र सदैव अपनी मर्यादा में रहता था। अभी जब मैं वीडियो लेक्चर बना रहा हूं तो गुजरात के आसपास में कहीं, अ, तूफान सा आया हुआ है, मीडिया में मैं न्यूज में देख रहा था। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राम राज्य में समुद्र जो है वो अपनी सर-, सदैव मर्यादा में रहता था। उसकी उछलती हुई लहरें भीतर छिपे रत्नों को निकालकर किनारे पर डाल देती थीं, जिसे मनुष्य प्राप्त कर लेते थे। सारे सरोवर कमलों से परिपूर्ण थे तथा दसों दिशाओं में सर्वत्र प्रसन्नता व्याप्त थी। और जो अगला पॉइंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गर्मी को ध्यान में रखते हुए। श्री रामचंद्र के राज्य में चंद्रमा अपनी अमृतमयी किरणों से पृथ्वी पर शीतलता बरसाता था और सूर्य उतना ही तप्त होता था जितनी पृथ्वी वासियों को आवश्यकता थी। देखिए, ये पॉइंट मुझे बहुत अच्छा लगा कि राम राज्य में चंद्रमा और सूर्य इन दोनों पर भी कंट्रोल है। चंद्रमा अपनी अमृतमयी किरणों से पृथ्वी को शीतलता प्रदान कर रहा है और सूर्य उतना ही तप्त होता था जितनी कि यहाँ के निवासियों को यानी पृथ्वी वासियों को आवश्यकता थी। लेकिन आज थोड़ी सी ये बात आप देख रहे हैं कि बहुत गर्मी, इतना उमस भरी गर्मी हो रही है कि किसी का किसी के ऊपर कंट्रोल नहीं है। लेकिन राम राज्य में इस तरीके से तुलसीदास ने कल्पना की है। आगे है कि राम के राज्य में समय पर वर्षा होती थी, न कहीं बाढ़ आती थी और न सूखा पड़ता था। ये भी ध्यान में रखने वाली बात है कि सब कुछ समय पर होता था, यानी कि उस समय जलवायु परिवर्तन इत्यादि का बहुत संकट नहीं था। लेकिन लगता है कि हम लोगों ने अपने जलवायु परिवर्तन के साथ, अपने पर्यावरण के साथ थोड़ा सा नाइंसाफी की है, जिसका कि ये प्रभाव दिखाई पड़ रहा है कि न चंद्रमा कंट्रोल में है, न सूर्य कंट्रोल में है और न कोई चीज समय पर हो रही है। तो ये सारी चीजें तो धीरे धीरे आप अपने दिमाग में बैठाते जाइए कि राम राज्य कितना अच्छा रहा होगा। आगे जो चौपाई दी गई है, मणिदीप राजहि भवन भ्रांजहि देहरी विद्रुम रचि, मणि खंभ भीति विरंच विरच कनक मणि मरकत खची। सुंदर मनोहर मंदिरायत अजिर रुचिर फटिक रचे, प्रति द्वार द्वार कपाट पुरट बनाई बहु ब्रजन्य खचे। चारु चित्रशाला गृह गृह प्रति लिखे बनाई, रामचरित जे निरख मुनि ते मन ले ही चोराए। अब यहाँ पर बात की जा रही है कि अयोध्या नगर के सभी निवासी सुखी और समृद्ध हैं, उनके घरों में मणियों के दीप सुशोभित हो रहे हैं।
भवनों की देहरी मूंगे से बनी हुई है और उनके स्तंभ यानी जो खंभे हैं मणियों और रत्नों से जुड़े हुए हैं। मरकत मणियों यानी पन्ने से जड़ी दीवारें। पन्ना एक हीरा है, पन्ना एक शहर भी है। कमेंट्स कर कर आप बता सकते हैं, अगर कोई पन्ना से जुड़ा हो तो भी कमेंट्स कर सकता है। तो सब हीरे से जुड़ी हुई हैं, बहुत ही सुंदर लग रही हैं, जिन्हें देखकर ऐसा लगता है मानव विधाता ने स्वयं अपने हाथों से सुंदर भवन बनाए। ये सब रामराज्य की परिकल्पना तुलसीदास ने की है। अयोध्या के भवन सुंदर, मनोहर और विशाल हैं, जिनमें बड़ा सा आंगन है जो स्फटिक का बना हुआ है और सुंदर लग रहा है। अयोध्या से भी बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ जुड़े हुए हैं, तो जरूर अपने आसपास में थोड़ा सा देखने का प्रयास करें कि जिस तरीके से तुलसीदास ने कल्पना की है। हालांकि मैं रामचरितमानस को किसी विचारधारा या फिर यथार्थ परक सिद्धांत पर नहीं मापना चाह रहा हूँ, क्योंकि कवि की कल्पना है और जब तक कोई कल्पना नहीं करेगा तब तक वो अपने वास्तविक स्थिति को प्राप्त नहीं कर पाएगा। तो ठीक है, अच्छा लग रहा है इसको पढ़ने में, फिर भी कई बार प्रासंगिकता को ध्यान में रखते हुए चीज़ों को देखना पड़ता है। वैसे याद करने की कोशिश है, क्योंकि जब आप तुलना करेंगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी कि एक था राम राज्य की कल्पना जो तुलसीदास ने किया था और एक जो हमारा समकालीन है, क्या दोनों में अंतर है। तो अयोध्या के सारे जो भवन है बहुत सुंदर हैं, मनोहर हैं, विशाल हैं, बड़ा सा आंगन भी है, ठीक है। हर दरवाजे पर बड़े बड़े कपाट लगे हुए हैं जो सोने की खराद पर चढ़ाकर बनाए गए हैं तथा जिनमें हीरे जड़े हुए हैं। वे किवाड़ वज्र के समान मजबूत हैं। घर घर में सुंदर चित्रशालाएं हैं जिनमें श्री राम के चरित्रों को बड़ी सुंदरता के साथ चित्रित किया गया है। उन चित्रों को देखकर मुनियों के मन भी मोहित हो जाते हैं। अच्छा, एक चीज यहाँ पर आप सभी को भी ध्यान में आ रही होगी और मेरे भी मन में आ रही है कि घर घर में सुंदर चित्रशालाएं थीं जिसमें कि राम के फोटो लगे थे। तो वर्तमान समय में इस तरीके के भी आपको परिदृश्य देखने को मिल जाते होंगे कि श्री राम के फोटो और साथ में लक्ष्मण और सीता जी, हनुमान जी का भी रहता है। और लगभग सभी हिंदू घरों में तो इस तरीके का रहता ही है, जो भी भक्ति भावना में विश्वास करते हैं। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि वर्तमान समय में जो भी राज चल रहा है उन सभी के भी चित्र आपके घरों में देखने को मिल सकते हैं, ऑफिसों में मिल जाते हैं। तो आप देख रहे हैं कि घर घर में सुंदर चित्रशालाएं श्री राम जी के लगे हुए हैं। सारे लोग एक तरीके से इसलिए लगाए हैं कि उनका जीवन अच्छे से व्यतीत हो और जो कुछ चाहते हैं जीवन में वो मिल जाए। अब वहाँ के बाजार के बारे में भी तुलसीदास ने बड़ा ही अच्छा वर्णन किया है। बाजार रुचिर न बनई बरनत, वस्तु बिन गत पाइये, जह भूप रमा निवास तह की संपदा किमि गाइये। बैठे बजाज सराफ बनिक अनेक मनहु कुबेर ते, सब सुखी सब सच्चरित सुंदर नारी नर शिशु जरठ जे। उत्तर दिशि सरजू बह निर्मल जल गंभीर, बांधे घाट मनोहर स्वल्प पंक नहीं तीर। तो बाजार का चित्रण करते हुए तुलसीदास लिख रहे हैं कि अयोध्या नगरी के बाजारों का वर्णन करते नहीं बनता, यानी कि वर्णन करना बड़ा ही कठिन है क्योंकि वे अत्यंत सुंदर थे। आप लोग अपने तरफ के भी बाजारों को ध्यान में रखें। रामराज में किस तरीके के बाजार थे, बड़ा ही, मैं जब इसको पढ़ रहा था मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था कि उन बाजारों में बिना मूल्य के ही वस्तुएं मिल जाती थी। आज आप जाएंगे तो दो घंटा आप माथापच्ची करते हैं, बार्गेनिंग करते हैं, इसके बाद किसी एक मूल्य पर ठहरते हैं या फिर दुकान छोड़कर चले आते हैं। लेकिन राम राज्य में देखिए क्या है कि बाजारों में बिना मूल्य के ही वस्तुएं मिल जाती थी। जिस राम, जिस राज्य का राजा स्वयं लक्ष्मीपति हो, वहां की संपदा का वर्णन कोई भला कैसे कर सकता है। ये कुछ वही स्थिति है कि किसी के नाम पर जाकर रजिस्टर में चढ़वा देना और सामान लेकर चले आना। यहाँ पर तुलसीदास का यह मानना है कि जिस राज्य का राजा स्वयं बहुत ही लक्ष्मीपति हो, धन धान्य से संपन्न हो, तो उसकी संपदा का कोई वर्णन नहीं किया जा सकता, वहां कोई मूल्य का कोई हिसाब ही नहीं है, क्योंकि ऊपर बता दिया गया कि सभी चीजें बहुत ही अनुकूल हैं। आगे क्या है, कपड़े का व्यापार करने वाले बजाज, सोने चांदी के आभूषणों का व्यापार करने वाले सर्राफ और अन्य अनेक वस्तुओं का व्यापार करने वाले वणिक या वणिक उस बाजार में बैठे हुए ऐसे जान पड़ते हैं मानो अनेक कुबेर हों। ये देखिए, कल्पना ही तो है। एक चीज यहाँ पर ध्यान में रखना है कि बजाज शब्द का प्रयोग किया गया है, वर्तमान में भी ये टाइटल के रूप में आ चुका है। तो बजाज का मतलब है कपड़े का व्यापार करने वाला। उस जमाने में जब तुलसीदास रामचरितमानस लिख रहे थे तो बजाज का यही अर्थ था। हालांकि अब तो हर जो भी उद्योगपति है अपने कामों का विस्तार किया है, अपने उद्योग धंधों का विस्तार किया है, तो बजाज आप देखेंगे कि प्रेस भी मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है, ठीक है। हालांकि देखिए जुड़ा हुआ है प्रेस, इसीलिए बजाज ने बनाया कि वो कपड़ा बेचता है तो प्रेस भी जरूरी है, तो आवश्यकता आविष्कार की जननी। सोने चांदी के आभूषणों का व्यापार जो कर रहा था उसको क्या कहा गया, सर्राफ, सर्राफा बाजार। आप सुनते होंगे कई बार जो सोने चांदी के दाम घटते बढ़ते हैं तो यहीं पर उसकी न्यूज मिलती है। और अनेक वस्तुओं का व्यापार करने वाले वणिक, जिनको कि बनिया भी कहा जाता है, बनिया का देखिए यहाँ पर कुछ नहीं डिवाइड किया गया है, वो अनेक वस्तुओं का व्यापार कर सकते हैं, लेकिन कुछ का यहाँ पर बताया गया कि कौन किस व्यापार में माहिर है। और इन तीनों चारों जो व्यवसायिकों का नाम यहाँ बताया गया उनकी तुलना कुबेर से की गई है कि उनको बहुत मूल्य का बहुत ज्यादा वो नहीं है कि पैसा मिलेगा क्या मिलेगा, खुद वो इतना धन्य धनाढ्य। कहने का मतलब ये है कि वे सब कुबेर के समान समृद्धशाली थे। अयोध्या नगर के निवासी बालक, युवा, जवान, वृद्ध, स्त्री, पुरुष सभी अत्यंत सुखी, सच्चरित और सुंदर। तो राम राज्य की कल्पना अब धीरे धीरे आपके दिमाग में भी बैठना शुरू हो गई होगी।
एक चीज और ध्यान में रखना है कि जो अयोध्या है, जहाँ राम का संबंध है, जन्म हुआ है, सब कुछ है, नगर की उत्तर दिशा में गहरी एवं निर्मल जल वाली सरयू नदी प्रवाहित हो रही थी। यह सवाल पूछा जा सकता है कि सरयू नदी किस दिशा में प्रवाहित हो रही थी? उत्तर दिशा में। इस दिशा को ध्यान में रखना है। जिसमें सुंदर घाट बने, किनारों पर रंच मात्र भी कीचड़ नहीं है। तो अभी आ, मुझे अयोध्या जाने का उस तरीके से मौका नहीं मिला है, लेकिन जब मैं लखनऊ जा रहा था तो रास्ते में पड़ा हुआ था, ठीक है। तो मैं भी उत्तरकांड को पढ़ने के बाद एक बार जरूर देखने का प्रयास करूंगा। हालांकि अयोध्या बहुत बदल गया है, जब से मंदिर निर्माण हो रहा है तो बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला यहाँ पर है पद कि जलज विलोचन श्यामल गात हैं, पलक नयन एक सेवक त्रात हैं, धृत सर रुचिर चाप तुनी राही, संत कंज बन रवि रन धीरही, काल कराल ब्याल खगराज हैं, नमत राम अकाम ममता जही, लोभ मोह मृगजूथ किरात हैं, मनसिज करि हरि जन सुखदात हैं, संशय शोक निबिड़तम भानुहि, दनुज गहन घन दहन कृषानुहि, जनक सुता समेत रघुबीरहि, कस न भजोहि भंजन भव भीरहि, बहु बासना मसक हिम राशि सदा एक रस अज अविनाशी, मुनिरंजन भंजन महि भारहि, तुलसीदास के प्रभु ही उदरहि, एहि विधि नगर नारी नर करहि, राम गुणगान सानुकूल सब पर रही, संतत कृपा निधान। तो आखिरी जो राम राज्य का है कि अयोध्या के निवासी राम गुणगान करते हुए लोगों से यही कहते हैं कि आप कमल जैसे नेत्रों वाले और श्यामल शरीर वाले राम का भजन करो। वहां के लोग भी लोगों को प्रेरित करते हैं। क्यों करें? पलक जिस पर प्रकार नेत्रों की रक्षा करते हैं, उसी प्रकार वे अपने भक्तों की रक्षा किया करते हैं। पलक जैसे आंखों की रक्षा करते हैं, वैसे ही राम जो हैं अपने भक्तों की रक्षा करते हैं। वे अपने हाथों में धनुष, बाण एवं तरकश धारण किए हुए हैं। काल रूपी भयंकर सर्प के लिए वे साक्षात पक्षीराज गरुड़ हैं और जो भी उन्हें निष्काम भाव से नमन करता है उसकी मोह ममता को वे क्षण भर में नष्ट कर देते हैं। लोभ एवं मोह रूपी हिरणों के समूह को वे शिकारी की भांति नष्ट कर डालते हैं। कामदेव रूपी हाथी के लिए वे सिंह सदृश हैं तथा अपने भक्तों को सुख देने वाले। इसीलिए राम का हमें गुणगान करना चाहिए।
संशय और शोक रूपी घने अंधकार को नष्ट करने वाले श्री राम को भजो। अयोध्या निवासी कर रहे हैं, राक्षस रूपी घने वन को जलाने वाले श्री राम को साक्षात अग्नि ही समझकर उनका भजन करो। जन्म और मृत्यु के भय को नष्ट करने वाले श्री सीताराम का भजन तुम क्यों नहीं करते? वे वासना रूपी मच्छरों का नाश करने वाली हिमराशि जैसे हैं। वे नित्य, एक रस, अजन्मा और अविकारी हैं। वे मुनियों को प्रसन्न करने वाले, पृथ्वी का भार उतारने वाले और अत्यंत उदार स्वभाव वाले हैं। ऐसे राम ही तुलसी के प्रभु हैं। इस प्रकार से अयोध्या नगर के समस्त नर नारी राम के गुणों का गान करते हैं। वे कृपा के भंडार श्री राम सदैव सबके अनुकूल रहते हुए सब पर प्रसन्न रहते हैं। तो ये है राम का यहाँ पर आदर्श रूप रूप। तो इस तरीके से हमने भी सोचा कि इतने महत्वपूर्ण टॉपिक को हमें परीक्षा के पहले नहीं छोड़ना चाहिए। हो सकता है कि आपके टूटते हुए मनोबल को ये लेक्चर बढ़ाए और आपके अंदर आत्मविश्वास जगाए और महाप्रभु श्री राम का आपके ऊपर आशीर्वाद बना रहे। जो भी प्रश्न का उत्तर आपको ना आए, इनकी कृपा से आप अगर तुक्का भी लगाएं तो वहां पर सही हो जाए। तो कृपा और भक्ति का रहना भी बहुत जरूरी है। बाकी मैं आप सभी के साथ कदम से कदम मिलाने की कोशिश कर रहा हूं और उम्मीद है कि आप सभी को अच्छा लगा होगा। कमेंट्स कर कर जरूर बताइएगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।